हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कॉटन इंब्रोइड चलवार सूट एंड ड्रेस माटिरियल की अन्बॉक्सिंग एंड रिवी वीडियो जिसे मैंने ओडर किया था मीशो से यह मुझे रिसीव्ड हो चुका है आईए द को एक पॉलिटिन पैकेजिंग के साथ आता है अपर पैकेजिंग मैंने बहार डिस्कार्ड कर दी है मैं इसमें ग्रे कलर ओडर किया था इसमें ब्लू रेड ब्लैक और भी कई कलर मेंचन थे अगर आप चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं इस तरीके से आपको ड्रेस माटिरियल रिसीवड होता है जो कि फुली अनिस्टिच फॉर्म में है इसको आप अपने अकॉर्डिंग स्टिच करा सकते हैं जो शर्ट का माटिरियल है टॉप का जिसे हम जंपर बोलते हैं उसमें बस साइज 48 इंचेस तक के जा सकता है और लेंद जो है वो 46 इंचेस तक के जा सकती ह और यह आपता है आपका दूपटा जो इन्होंने मेंचन किया था 2.5 मीटर बट मुझे देखने से यह दो या सवादो ही मीटर का लग रहा है धाई मीटर का नहीं लग रहा है यह फुली इंब्रोइड़ेड है इसमें कहीं भी प्रिंटिंग वर्क नहीं यूज किया है 1360998 और अगर आप मीशो को फर्स टाइम डाउनलोड कर रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक के साथ अगर डाउनलोड करते हैं तो 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा इस तरीके से जो जंपर पर आपको मिरर वर्क दिख रहा है व और ओरिजनल मिरर यूस किया हुआ है वो जो कपड़े वाला मिरर होता है मींस प्लास्टिक मिरर नहीं उस किया हुआ है और ओवर ओल सूट्यू क्वालिटी जबरदस्त है जैसी मेंशन की थी ऐसे ही रिसीवड हुआ है दूपट्टा धाई मीटर नहीं है दो से सवादों आप पकार सकते हैं मेरे पास मेशरिंग टेप नहीं नहीं तो मैं आपको बता देती बट दूपट्टे पर जो वक किया हुआ है इंब्रोइडरी का वह बहुत सफाई से किया हुआ है कहीं पर भी कोई थ्रेट्स नहीं निकल रहे हैं और इसमें जो गोल्डेन कलर का गोटा यूज किया है वो सिंपल गोटा नहीं गोटे में भी थोड़ी सी इंब्रोइडरी है बिल्कुल चीप क्वालेटी वाला नहीं है ऐसा मैंने आपको जूम करके दिखा दिया अपनी स्टार्टिंग में देखा होगा और केटलॉक में जैसी पिक आयुनों ने मेंशन की थी व थैंक्स वा वाचिग इट